हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel the focus trader में। तो I hope, आशा करता हूं आप काफ़ी अच्छे होंगे। Let's see जानते हैं नेचुरल गैस के बारे में कि नेचुरल गैस के अंदर इतनी बड़ी जो सेलिंग है वो कब तक बनी रहेगी नेचुरल गैस के अंदर, और बाइंग जो बनेगी वो किस एक लेवल से जाकर के बाइंग बनेगी। आप यहाँ पे नेचुरल गैस के अंदर बाइंग के बारे में किस लेवल पे जाकर के सोच सकते हैं, कहाँ पे रेजिस्टेंस ब्रेकआउट होने के बाद नेचुरल गैस रॉकेट हो जाएगा। तो आइए समझते हैं टेक्निकल चार्ट्स के ऊपर। तो गाइस सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो जल्दी से। तो गाइस यहाँ पे आपको मैं intraday short term positionally level बताने वाला हूँ कि किस तरह से मूवमेंट होने वाला है एंड यहाँ पे trading strategies, technical charts and news का इफेक्ट क्या पड़ने वाला है नेचुरल गैस के ऊपर। हालांकि न्यूज़ का इफेक्ट पड़ने वाला ही नहीं है, पड़ चुका है इसके ऊपर। तो वो भी चीज़ें मैं आपको बताऊँगा कि किस तरह से यहाँ पे माहौल बना हुआ है नेचुरल गैस के अंदर। तो गाइस यहाँ पे मैं आपको डिस्क्लाइमर दे दूँ, ये video only for educational purpose के तौर बनाई जा रही है। मैं यहाँ पर आपको किसी भी प्रकार का किसी भी प्रकार का बाई एंड सेल के बारे में रिकमेंडेड ना तो कभी करता हूँ गाइस और ना ही कभी करूँगा गाइस यहाँ पे आपको मैं। तो गाइस यहाँ पे मैं आपको अपना ऑब्जर्वेशन एंड एनालिसिस करके आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह से मूवमेंट कर सकता है natural gas then a future, यानी कि आने वाले अपकमिंग डेज के अंदर। तो गाइस ये जो कॉन्ट्रैक्ट है ये फरवरी कॉन्ट्रैक्ट मैंने लगाया आपके सामने, जो आप टेक्निकल चार्ट्स देख रहे हैं ये ये फरवरी कॉन्ट्रैक्ट का टेक्निकल चार्ट्स है। यहाँ पे आपको पता चलेगा कि वन वीक के चार्ट पर क्या कैंडल का क्या बना हुआ है, यहाँ पे वन डे के चार्ट के ऊपर टेक्निकल चार्ट्स के अंदर क्या रेजिस्टेंस निकल रहे हैं एंड फोर आवर्स के चार्ट पर किस तरह से आप ट्रेडिंग को अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है ना गाइस, यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा हिंट दे दूं कि हम जो वन वीक का, वन डे का, फोर आवर्स का जो चार्ट चेक करते हैं और वन डे का जो चार्ट चेक करते हैं, देखिए गाइस मैं कभी भी है ना, अगर आपने मेरे प्रीवियस प्रिडिक्शन देखे होंगे तो आपने एक चीज़ नोट किया होगा मेरा कि मैं कभी भी पंद्रह मिनट, तीस मिनट, पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर कभी भी मैं नेचुरल गैस को नहीं चेक करता हूँ, क्योंकि वो ट्रैपिंग हो सकता है। देखिए क्लियरिफिकेशन आपको बड़े टाइम फ्रेम पर चेक होगा, ठीक है ना, क्योंकि और गाइस अगर यहाँ पे देखा जाए तो नेचुरल गैस है ना, आपको ट्रैप कर सकता है फाइव मिनट पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पर, लेकिन आपको ट्रैप किस टाइम फ्रेम पर नहीं करेगा, वन आवर्स और फोर आवर्स और वन डे, इन पर कभी भी आपको है ना नेचुरल गैस ट्रैप नहीं कर सकता, क्योंकि इनके अंदर लेवल्स एक्यूरेट निकल के आएंगे फोर आवर्स के, वन डे के चार्ट पर एंड वन आवर्स के चार्ट पर। तो मैं भी आपसे यही सजेस्ट करूंगा, आप जब भी लेवल्स को बनाएं तो one hours, four hours and one day के चार्ट के ऊपर जा करके बना सकते हैं। अब आपको मैं अपना एनालिसिस करके आपको टेक्निकल चार्ट्स के ऊपर बताने वाला हूँ। Let's see, आइए गाइस। तो गाइस यहाँ पे अगर मैंने आपसे प्रीवियस बताया था कि ये बॉटम बहुत ही तकड़ा है, यानी कि बहुत ही अच्छा बॉटम बना हुआ है नेचुरल गैस के अंदर। अगर मैं आपको चार्ट को थोड़ा सा क्लोज करके दिखाऊं और यहाँ पे यहाँ पे सबसे अच्छा बॉटम बना हुआ है, यानी कि ये जो आपको येलो कलर का जो रेक्टेंगल लगा हुआ दिखाई दे रहा है ना, ये ये सबसे अच्छा बॉटम है नेचुरल गैस के लिए, और बाइंग भी यहाँ से ही बनेगी इसके अंदर। अगर गाइस ये जो बॉटम टूटता है तो फिर इसके टूटने के बाद आपको फर्दर फर्दर आपको जो डाउन साइड में जो लेवल दिखाई देंगे वो वन हंड्रेड फाइव जीरो यानी कि एक सौ पचास तक भी आपको फिर जाता हुआ नजर आएगा अगर ये बॉटम ब्रेक करता है नेचुरल गैस। और गाइस मैं इसके अंदर न्यूज़ के बारे में बताऊं, यूरोपियन से न्यूज़ आई है इसके अंदर, यूएस ने चार्जेस क्या है कि इसके जो यूरोपियन के अंदर जो नेचुरल गैस की डिमांड के अंदर है ना, अभी क्या झमेला बना हुआ है, डिमांड बढ़ नहीं रही है, डिमांड अभी रुकी हुई है, यानी कि अभी कंसो वोलेटाइल काफ़ी ज़्यादा है नेचुरल गैस यहाँ पे, ठीक है ना। वोलेटाइल क्यों है? क्योंकि अभी डिमांड ही नहीं है इसके अंदर कुछ भी, ठीक है ना। आपको मैंने थंबनेल के अंदर जो न्यूज़ लगाई है उसको जाकर चेक कर सकते हैं आप, ऑयल प्राइस डॉट कॉम पर जाकर भी आप चेक कर सकते हैं नेचुरल गैस के अंदर की क्या न्यूज़ है वो, ठीक है ना, यूरोपियन से। तो गाइस यहाँ पे आपको जो यहाँ पे मैं अब लेवल्स की बात करेंगे, लेवल्स क्या बनने वाले हैं। तो गाइस यहाँ पे मैंने आपको बताया कि ये सपोर्ट है, ये सबसे अच्छा सपोर्ट है, यानी कि यहाँ पे लेवल्स की अगर मैं वन डे के चार्ट पर बताऊँ तो 163 ये सबसे अच्छा काफ़ी इंपॉर्टेंट सपोर्ट बना हुआ है नेचुरल गैस के अंदर। और गाइस यहाँ पे अगर आपको एक चीज़ मैं नोट कराऊंगा, ये जो मैंने चैनल ड्रॉ किया है, ये जो चैनल है गाइस, यहाँ पे चैनल जो ड्रॉ किया है, यहाँ पर बिल्कुल यानी कि सपोर्ट ले रहा है, यानी कि यहाँ से सपोर्ट लिया अप साइड में, देन फिर फॉल किया, फॉल करने के बाद यहाँ पे सपोर्ट लिया, फिर देन अप साइड में, फिर यहाँ से फॉल किया, फॉल करने के बाद में गाइस यहाँ से फिर अप अब ट्रेंड के चांसेस बन सकते हैं अगर यहाँ पे सस्टेन करता है। देखिए अगर ये जो कैंडल है ये वन वीक की कैंडल है, ये जो आप नोट कर रहे हो गाइस ये वाली, ये वन वीक की कैंडल है। मैं चार्ट को थोड़ा सा जूम करता हूँ ताकि आपको क्लियरिफिकेशन हो सके, यहाँ पे आपको फाइंड आउट करने में आसानी हो सके यहाँ पे। तो गाइस यहाँ पे जो कैंडल है ये वन वीक की कैंडल है और आप कैंडल देख रहे होंगे तो ये एक तरह से बुलिश हैम्बर है, बुलिश हैम्बर की तरह बना है। तो इसमें क्या होगा मंडे को, अगर मंडे में क्या होगा, अगर यहाँ पे इसी के, अगर यहाँ पे ओपन होता है, यानी कि इस चैनल के अंदर ही ओपन होता है नेचुरल गैस और यहाँ पे सस्टेन करता है, तो फिर आपको मंडे में अपकमिंग टारगेट्स अपसाइड के मूव होते हुए नजर आएंगे अगर ये चैनल के अंदर ही ओपन होता है तो। अगर नेचुरल गैस यानी कि पाँच फरवरी को मंडे को अगर इसी के अंदर ओपन होता है तो फिर आपको यहाँ पे सस्टेन करता हुआ नजर आएगा, फिर आपको यहाँ से बाउंस बैक की तैयारी दिख सकती है दोबारा से, ठीक है ना गाइस। अब जानते हैं इसको वन डे के चार्ट पर लेकर चलूंगा। वन डे के चार्ट पर आपको क्लियर समझ में आएगा कि किस तरह से नेचुरल गैस के अंदर मूवमेंट बना हुआ है। तो गाइस यहाँ पे जो ये पूरा जो आप देख पा रहे होंगे, ये जो पूरा कैंडल है, यानी कि पूरा एक ये वन वीक का कैंडल है गाइस, यहाँ पे ये वन वीक का कैंडल है। ये इस कैंडल में आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे है ना, यहाँ पे क्या सस्टेन, यहाँ पे सस्टेन कर रहा है, यहाँ पे सस्टेन कर रहा है, यानी कि अगर सस्टेन का इसका रेंज बताऊँ आपको मैं, one hundred eighty one and one hundred seven zero, यानी कि एक सौ इक्यासी और एक सौ सत्तर के जो बीच का जोन है ये सस्टेन जोन कर रहा है यहाँ पे। यानी कि अगर यहाँ पे सस्टेन करता रहेगा इसके बॉटम के पास में, सस्टेन करने के बाद में फिर यहाँ पे आपको अगर, अगर नेचुरल गैस यहाँ से अगर ये रेंज निकालता है, अब मैं आपको लेवल्स की बात करूँगा, यहाँ पे थोड़ा सा चार्ट को क्लोज करता हूँ। अगर यहाँ से ये रेंज निकालता है आपके लिए, अगर ये यानी कि one hundred, one hundred eighty five, one hundred eighty five and one hundred eighty six, तो यहाँ से फिर आपको अपकमिंग जो टारगेट दिखाई देंगे, यानी कि फिर आपको नेचुरल गैस अपसाइड में आपको दो सौ तक यानी कि टू हंड्रेड तक के लेवल दिखाने में शर्माएगा नहीं, अपसाइड में निकल जाएगा फिर यहाँ से। अगर नेचुरल गैस 185 के ऊपर निकलता है तो फिर आपको first target 192 and second target आपके लिए 200 का टारगेट आपको ईजिली आपको अपसाइड में दिखाई देगा जाता हुआ। लेकिन सबसे बड़ा जो रेजिस्टेंस बना हुआ है नेचुरल गैस के अंदर, वो रेजिस्टेंस क्या है गाइस यहाँ पे, वो रेजिस्टेंस है 205, यानी कि 205 जो है नेचुरल गैस के लिए सबसे बड़ा रेजिस्टेंस बना हुआ है ये वाला गाइस, यानी कि टू हंड्रेड दो सौ पाँच का सबसे स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बना हुआ है नेचुरल गैस के अंदर यहाँ पे, ठीक है ना गाइस। और ये जो मैं आपको बता रहा हूँ कि एक सौ पिचासी को ब्रेक करता है अपसाइड के लिए तो फिर आपको वन नाइन्टी टू देन दो, टू हंड्रेड के लेवल आपको मिलेंगे। ये क्या है कि ये शॉर्ट इंटरडे के हिसाब से अगर मूवमेंट बनते हैं तो इंटरडे के हिसाब से आपको छः से सात पॉइंटों का मिल सकता है मूवमेंट। लेकिन अगर आप, अगर आप लॉन्ग के बारे में सोच रहे हैं तो लॉन्ग के बारे में अभी वेट कीजिएगा। लेकिन वैसे अगर देखा जाए तो नेचुरल गैस राइट जगह पे है, राइट बॉटम पे खड़ा है। यहाँ पे अगर कोई अगर यहाँ पे बाइंग करना चाहते हैं तो बाइंग कर भी सकते हैं एसएल के साथ में, छोटे से एसएल के साथ में। यानी कि आप यहाँ पे अगर अपसाइड के बारे में प्लान कर रहे हैं नेचुरल गैस के अंदर तो यहाँ पे फिर आप one hundred six three, one hundred six three का एसएल लगा करके आप यहाँ से अप टारगेट के लिए जा सकते हैं, ठीक है ना गाइस। मैं आपसे क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि ये बॉटम है गाइस। यहाँ पे ये जो आप देख पा रहे हो ना वन थ्री, यानी कि वन हंड्रेड सिक्सटी थ्री, एक सौ तिरसठ का सबसे स्ट्रॉन्ग यहाँ पे एसएल लगा करके आप अपसाइड के लिए बने रह सकते हैं यहाँ पे, ठीक है ना गाइस। और यहाँ पे आपको मैं फोर आवर्स के चार्ट पर भी लेकर चलूँगा कि फोर आवर्स के चार्ट पर देखिए, फोर आवर्स के चार्ट पर अभी कुछ समझ में नहीं आएगा आपको, बिल्कुल आपको होच पोच होता हुआ नजर आएगा, क्योंकि इतना ज़्यादा डाउनफॉल कर चुका है और यहाँ पे आप कैंडल को पढ़ भी नहीं पाओगे किस तरह से मूवमेंट बनेंगे। तो यहाँ पे मैंने आपको बता दिया है कि ये जो अगर ये लेवल्स निकालता है, यानी कि अगर यहाँ पे आपको मैं थोड़ा फोर आवर्स के चार्ट को भी जूम करके दिखाऊं तो यहाँ पर है ना, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे यानी कि रेजिस्टेंस बना हुआ है ये वाला। यहाँ पे रेजिस्टेंस क्या है, ये जो रेजिस्टेंस है 180, ये रेजिस्टेंस है, इसको ब्रेकआउट करेगा तो फिर आपको यहाँ तक नजर आएगा जाता हुआ, ठीक है ना गाइस। ये इसलिए बोल रहा हूँ आपसे मैं इंटरडे के हिसाब से, ठीक है ना गाइस। तो चलिए गाइस, आशा करता हूँ कि जो मैंने आपको लेवल्स बताए हैं और जो मैंने आपके इंडिकेटर्स जो इस्तेमाल करते हैं गाइस, आपने मेरी एक चीज़ नोट की होगी, मैं जब भी लेवल्स बनाता हूँ मैं लेवल्स हमेशा लॉन्ग व्यू के हिसाब से लेवल्स बनाता हूँ। और आपने देखा होगा कि जो मेरे प्रिडिक्शंस है प्रीवियस, आपको मैं क्लियर बोलता था हर बार कि नेचुरल गैस अपकमिंग डेज़ के अंदर दो सौ बासठ, दो सौ सत्तर तक जाता हुआ नजर आएगा, ठीक है ना गाइस। आपको राइट टाइम पर मैं अलर्ट करता हूँ यहाँ पे इन लेवल्स को बता करके। मेरा यहाँ पे आपको बाय करने के लिए या फिर सेल करने के लिए कोई सजेशन नहीं है, ना मैं यहाँ पे इस चीज़ के लिए आपको रिकमेंड करता हूँ कि आप यहाँ पे बाय करो या सेल करो। ओनली फॉर मैं आपको टेक्निकल चार्ट्स के ऊपर समझाता हूँ और कुछ एक न्यूज़ है उनका मैं आपको इम्पैक्ट मार्केट के अंदर डलता हुआ बताता हूँ कि किस तरह से इम्पैक्ट बन सकते हैं, ठीक है ना।
न्यूज़ का जो आपको मैं एक तरह से इसका पूरा का पूरा ओवरऑल व्यू निकाल के बताऊँ न्यूज़ का, न्यूज़ इस तरह से है यहाँ पे कि न्यूज़ का जो इफेक्ट है वो मार्केट के अंदर बिल्कुल बेरिश बनाने के लिए बनाया बताया गया है, ठीक है ना। अभी कोई ऐसी पॉजिटिव न्यूज़ नहीं आई है कि जिससे नेचुरल गैस अपसाइड में निकल जाए। ये अभी हो सकता है कि ये कंसोलिडेट भी कर सकता है, सपोर्ट बना सकता है अच्छा, यानी कि बेस को तैयार करेगा अब यहाँ पे आने के बाद दोबारा से, क्योंकि यहाँ पे बेस बनेगा तो तभी यहाँ से सस्टेनेबल होगा नेचुरल गैस अपसाइड के लिए। अभी यहाँ बेस बनाएगा, हो सकता है कंसोलिडेट करता रहे या फिर पाँच पॉइंट दस पॉइंट अपसाइड में निकल जाए, फिर पाँच पॉइंट दस पॉइंट नीचे आ जाए, तो ये ऐसे ही करे, करने वाला है यहाँ पे नेचुरल गैस, ठीक है ना। अभी ट्रैप मत होइएगा। अगर यहाँ पे आप लॉन्ग टर्म के बारे में सोच रहे हैं तो आप वन हंड्रेड सिक्स थ्री यानी कि एक सौ तिरसठ का ऐसा लगा करके बने रह सकते हैं फरवरी कॉन्ट्रैक्ट के अंदर। यहाँ पे फरवरी कॉन्ट्रैक्ट तो देखिए अभी मुझे ऐसा लग रहा है कि ये साइडवेज में निकाल देगा सब कुछ, ठीक है ना। मार्च कॉन्ट्रैक्ट के अंदर हो सकता है आपको कुछ अच्छी पोजीशंस बन सकती है यहाँ पे। तो चलिए गाइस, जैसा भी अपडेट होगा मैं आपको अपडेट करता रहता हूँ यहाँ पे। तो आप यहाँ पे यूट्यूब मेरी मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे मैं आपको करंट अपडेट करता रहता हूँ मार्केट का, पर डे का, पर डे का जो लेवल्स बनते हैं यहाँ पे वो अपडेट कर देता हूँ आपको मैं। तो चलिए गाइस, वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, एंड थैंक यू ट्रेडर्स।